हेलो नमस्कार, और आप देख रहे हैं UNN मीडिया। तो तैयार हो जाइए क्योंकि आज मैं आपके लिए बहुत सारी इंटरेस्टिंग खबर लेकर यहाँ पे हाजिर हूँ। तो सबसे पहले जैसा कि आप हमारा थंबनेल देख रहे हैं तो आप समझ गए होंगे कि ये जो आज का जो ये वीडियो मैं बना रही हूँ khesari lal yadav aur aamrapali dubey से रिलेटेड है। साथ ही मैंने ये भी इसमें मेंशन किया है कि आज अ, मीडिया से मिलने वाले हैं, मतलब आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस किससे जुड़ा ये भी आपने गेस कर लिया होगा। जी हाँ, उनकी जो अपकमिंग फिल्म है dolisajakerakhna, जिसका ट्रेलर आप सबके बीच आ चुके हैं, जिसके गाने आप सबके बीच आ चुके हैं और उसको भर भर के प्यार मिल रहा है। इसके बाद जो उनके दर्शक हैं, जो फैंस हैं, जो इस मूवी का ट्रेलर देखने के बाद उनका मन कर रहा है, मतलब जो एक्साइटेड हैं, उनकी बेसब्री और बढ़ गई कि भाई आखिर ये फिल्म कब आएगी। तो हाजिर है रिलीज डेट के साथ। प्रेस कॉन्फ्रेंस कहाँ है, आखिर अनाउंसमेंट क्या है, प्रेस कॉन्फ्रेंस में khesari lal yadav aur aamrapali dubey के अलावा कौन-कौन से गेस्ट होंगे, तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस फिल्म के बारे में जिसका नाम है dolisajakerakhna, जिसकी शूटिंग गोरखपुर में हुई थी और उसमें आपको khesari lal yadav, aamrapali dubey और एक और एक्ट्रेस थी रक्षा गुप्ता, इसके साथ इंडस्ट्री के कई नामचीन कलाकार इसमें आपको नज़र आएंगे, अभिनय करते हुए दिखेंगे। अपनी जो भी एक्टिंग है उसमें अपनी एक्टिंग से उस किरदार में जान डालते हुए दिखेंगे। अब मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि वो साफ-साफ ट्रेलर में दिख गया था और ट्रेलर को कितना पसंद किया गया था इसके व्यूज़ से पता चल गया था। एक दिन में ही उसके, अ, व्यूज़ तीन मिलियन के आसपास थे। इस वक्त इसके व्यूज़ सिक्स मिलियन है। ट्रेलर को रिलीज़ हुए वन मंथ हो गया है। पहले दिन ही लोग जिस तरह से बेसब्री से देखे तो इसको ऑलमोस्ट, अ, थ्री मिलियन व्यूज़ क्रॉस किया था। लोगों ने बहुत प्यार दिया था इस ट्रेलर को। इसके गाने सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हो रहे हैं, उस पर काफ़ी वीडियोस बन रहे हैं। खासकर aamrapali dubey का जो एक, अ, सोलो सॉन्ग है मुस्की मारे, तो वो वाला गाना बहुत लोगों को पसंद आ रहा है। अब इंतज़ार हो रहा है कि आखिर ये रिलीज़ कब होगा। सो बता दें कि ये फिल्म अगले महीने यानी सितंबर में रिलीज़ हो रहा है और इसी का अनाउंसमेंट आज होने वाला है और इसका मैं सबसे पहले अपडेट दे रही हूँ, तो भैया तैयार हो जाइए। दो सितंबर को ये फिल्म आपके नज़दीकी थिएटर में रिलीज़ होने वाला है, तो जाइए और मज़े लीजिए khesari lal yadav aur aamrapali dubey की इस हिट जोड़ी को। जी हाँ, इससे पहले इनकी आशिकी आई थी तो लोगों को बहुत पसंद आई थी इनकी जोड़ी और आशिकी फिल्म को जितना प्यार मिला था उस हिसाब से लग रहा है, जिस तरह से इस ट्रेलर को प्यार मिल रहा है उसे लग रहा है कि ये फिल्म जो है काफ़ी धमाल करने वाली है। और इंडस्ट्री में एक और जोड़ी आ गई है, वो है khesari lal yadav aur aamrapali dubey की। तो देखते हैं आगे इनकी कोई फिल्म आती है कि नहीं आती है। खैर फिल्म पे वापस आते हैं और बता दें कि आपको इस, अ, फिल्म के जो प्रोड्यूसर हैं वो हैं रोशन कुमार। जी हाँ, srk films के ओनर। इसी प्लेटफॉर्म पे SRK YouTube channel पे ही इसका ट्रेलर भी आया था।
तो आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसमें इस फिल्म के प्रोड्यूसर तो होंगे ही होंगे, साथ ही इस फिल्म के राइटर एंड डायरेक्टर होंगे। जी हाँ, राइटर और डायरेक्टर एक ही पर्सन है, वो है रजनीश कुमार जी, जो इस मौजूद रहेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस में। साथ ही एक और एक्सक्लूसिव अपडेट है और एक्सक्लूसिव अपडेट ये है कि शायद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिनेश लाल यादव उर्फ आप सबके चहेते निरहुआ जी भी होंगे। जी हाँ, हाल ही में सांसद बने निरहुआ जी भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हिस्सा रहेंगे। अब ऐसा क्या हुआ ये भी बताते हैं। दरअसल इस वक्त निरहुआ जी मुंबई में हैं और साथ ही आपको बता दें कि srk films ने निरहुआ जी के साथ कल यानी सतारह सत्रह अगस्त को सतारह सत्रह अगस्त को उनके साथ एक फिल्म साइन की है। तो भैया एस आर के अब निरहुआ जी को लेकर भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी लाने वाला है। अब स्टोरी फिल्म का नाम क्या है, कब शूटिंग होगी, हीरोइन कौन होगी, इसका तो अभी जानकारी हम आपको थोड़ा सा रुक के देंगे देंगे थोड़ा अपडेट आने दीजिए। लेकिन अभी की आज की खबर ये है कि आज मुंबई में प्रेस कॉन्फ्रेंस है साढ़े चार बजे। अगर आपको एड्रेस है तो भी बता दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, मजाक कर रहे हैं। सो साढ़े चार बजे ये है और ये भी है कि निरहुआ जी भी आने वाले हैं। तो जहाँ तक कि मैंने सारे अपडेट्स दे दिए हैं, दो सितंबर को ये रिलीज़ होने वाला है। अब कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन-कौन ये फिल्म देखने जाने वाला है और किसको किसको इस फिल्म का बेसब्री से इंतज़ार था और क्या लगता है ये जोड़ी फिर से कोई नई फिल्म लेकर आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। और ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए UNN मीडिया।